पैसों की भूखी ननद। जूली अपने दोनों भाइयों की इकलौती बहन थी। भाई भाभियों ने कभी उसके लिए किसी भी चीज की कोई कमी नहीं रखी, पर जूली जरा अलग ही मिजाज की थी। उसे कभी संतोष ही नहीं होता था। वो आए हर रिश्ते को एक और अमीर रिश्ते की तलाश में मना कर दिया करती। आज फिर उसे लड़के वाले देखने आने वाले थे।
यहाँ किसी को कोई मतलब ही नहीं है। मुझे लड़के वाले देखने आने वाले हैं। दोनों भाभियों को आपस में हँसी ठिठोली से फुर्सत मिले तब कोई रसोई संभाले।
अरे दीदी, आप बेकार में टेंशन ले रही हो। सब कुछ तैयार है, आपको बस ट्रे लेकर उनके सामने जाना है।
भैया, आपने सही से पता तो किया है ना? उन लोगों के पास पैसे तो है ना?
अरे सुबह से तू दसवीं बार ये पूछ रही है। हाँ बेटा, वो लोग बिल्डर है, पैसे की कोई कमी नहीं है उनके घर।
सभी बातें कर ही रहे होते हैं कि लड़के वालों का परिवार उनके घर आ जाता है। दोनों परिवार वाले आपस में बातें करने लगते हैं। अब हमें बच्चों को आपस में कुछ देर बातें करने के लिए छोड़ देना चाहिए, है कि नहीं रमा बहन?
हाँ हाँ, जाओ तुम दोनों कमरे में जाकर बातें कर लो। आखिरकार ये तुम दोनों की जिंदगी का सवाल है।
जूली और संभव बातें करने कमरे में चले जाते हैं।
मैं लंदन रिटर्न ज़रूर हूँ जूली जी, पर मैं अपने परिवार से बहुत जुड़ा हुआ हूँ। भगवान की कृपा से हमारे घर में किसी भी चीज़ की कमी नहीं है। अब बस मैं एक ऐसी लड़की की तलाश में हूँ जो मेरे परिवार को अपना परिवार समझकर चले।
सच्ची संभव जी, मैं भी किसी के घर को अपना घर बनाने की तलाश में थी, जहाँ सास ससुर जेठ जेठानी हो, एक भरा पूरा परिवार हो। पता नहीं लोग न्यूक्लियर फैमिली में कैसे रह लेते हैं।
जूली की बात सुनकर संभव तो बहुत खुश हो जाता है। दोनों कमरे से बाहर आते हैं।
अब मुझे ये रिश्ता मंजूर है।
<laughs> मुझे भी।
अरे वाह समधन जी, मुंह मीठा कीजिए।
तो आज ही रोका कर लेते हैं और आने वाली तारीख पर शादी।
अब माँ रोका तो ठीक है, पर शादी से पहले मैं कुछ दिन जूली से बात करना चाहता हूँ, उन्हें और करीब से जानना चाहता हूँ।
ये आजकल के बच्चों का मन। <laughs> पर ठीक भी है ना समधन जी, अगर बच्चे एक दूसरे को अच्छे से जान ले, परख ले, आखिरकार पूरी जिंदगी का सवाल है। अगर आपको कोई एतराज़ ना हो तो।
अरे हमें कोई ऐतराज नहीं है। क्या जूली?
मम्मी, जैसा आप बड़ों को ठीक लगे। बड़ी प्यारी सी बच्ची है, वरना आज के ज़माने में कौन ही बड़ों की इतनी सुनता है।
जूली और संभव का रोका हो जाता है। जो लड़की हर रिश्ते को मना कर देती थी, आज उसके हाँ के कारण पूरा घर बहुत ही खुश था।
अब तो दीदी पराई होने वाली है।
<laughs> जल्दी जल्दी सब कुछ सीख लो दीदी।
बड़ी जल्दी है आप लोगों को मुझे भेजने की, जैसे इसी दिन का इंतजार था।
तू हर बात को गलत ही क्यों पकड़ती है जूली? ऐसा तो तू ससुराल में कलेश करवा देगी। हरकत बदल अपनी।
धीरे धीरे दिन बीतने लगते हैं। जूली संभव के सामने एक बहुत ही घरेलू और सीधी लड़की बनने का नाटक जारी रखती है। संभव उसे रोज नई नई जगहों पर घुमाता, उसे महंगी गिफ्ट देता और जूली इस रिश्ते से बहुत ही खुश थी।
जूली, मुझे लगता है मैंने ज़्यादा ही समय ले लिया। तुमसे तो मुझे कब की शादी कर लेनी चाहिए थी। मैं आज ही पंडित जी को बुलवाकर शादी की तारीख निकलवा लेता हूँ।
संभव अपने परिवार के साथ जूली के घर आता है। पंडित जी दो महीने बाद की शादी की तारीख निकालते हैं।
मम्मी जी, पापा जी, एक बात मैं साफ कह देता हूँ, आप लोग गिफ्ट के नाम पर या किसी भी नाम पर कोई भी खर्च नहीं करेंगे। जूली अब मेरी जिम्मेदारी है।
शादी के बहाने तो मुझे इस घर से कुछ मिलता, संभव ने ये मौका भी छीन लिया। अब सब कुछ मेरे भाई भाभियां हजम कर लेंगे।
जूली को अच्छा ससुराल मिलने की उतनी खुशी नहीं होती जितना गम उसे अपने मायके से कुछ ना मिल पाने का होता है। वो दिन रात बस यही सोचने लगती है कि किस तरह अपने मायके की प्रॉपर्टी में हिस्सा ले।
ये दोनों देवरानी जिठानी तो इतने प्यार से रहती हैं, ये लोग तो घर का बंटवारा करेंगे नहीं। दो महीने ही है हाथ में, कुछ तो करना पड़ेगा जूली।
तभी जूली के कमरे में अंकिता और शुभम आते हैं।
ये देखो बुआ, मैं फर्स्ट आई और मैं पास हुआ बड़ी मुश्किल से।
मिल गए मोहरे। अरे शुभम, तुम तो पढ़ाई में काफी अच्छे थे, फिर ऐसा क्यों? और तुम दोनों को तो कामना भाभी पढ़ाती है ना, तो फिर एक फर्स्ट और एक जस्ट पास। अच्छा कोई बात नहीं, पास होना भी तो बड़ी बात है।
जब कामना के कमरे में कोई नहीं होता, जूली शुभम को खेलने के बहाने कामना के कमरे में ले जाती है।
बाप रे, भाभी ने कितने सारे खिलौने लाए हैं प्रिया के लिए, तुम्हारे लिए कुछ नहीं लाई भाभी? ये तो गलत है। अंकिता भाभी तो जब भी कुछ लाती है दोनों बच्चों के लिए बराबर लाती है। ये तो हद हो गई, तुम्हें ठीक से पढ़ाती भी नहीं ताकि अपनी बेटी आगे रहे। और अब ये हम्म, पर तू टेंशन ना ले बच्चा, तेरी बुआ तुझे गिफ्ट्स भी देगी और पढ़ा भी देगी।
जूली शुभम को धीरे धीरे इतना भड़का देती है कि वो अब हर वक्त प्रिया से लड़ता ही रहता, उस पर गुस्सा ही करता रहता। अब धीरे धीरे दोनों साथ खेलना भी बंद कर देते हैं। बच्चों का झगड़ा अब उनके माँ बाप तक के रिश्तों पर असर डालने लगा था। एक दिन प्रिया के स्कूल में फैंसी ड्रेस प्रोग्राम होने वाला था। जूली छिपकर प्रिया की ड्रेस को काट देती है और जब प्रिया उस ड्रेस को देखती है तो रोने लगती है।
शुभम को ऐसा नहीं करना चाहिए था। अब तुम कैसे पार्टिसिपेट करोगी प्रोग्राम में? आप ही बताइए भाभी। न जाने क्या पट्टी पढ़ाती हैं भाभी उसे। अब हमारी प्रिया पढ़ती है तो फर्स्ट आती है, पर नहीं, अरे बच्चों तक को नहीं बख्शते ये लोग। मेरा क्या है, बीस दिन की मेहमान हूँ। आज तो वो शुभम प्रिया की आंख फोड़ने वाला था, वो तो मैंने देख लिया। फिर तो मैं नहीं रहूंगी तो ये बेचारी तो अंधी ही हो जाएगी। मैं तो कहती हूँ वक्त रहते आप अलग हो जाइए भाभी।
बस जूली अपना आखिरी दाव चल देती है और उनके घर बंटवारे की दीवार खींचने की नौबत आ ही जाती है।
मुझे जिसे जितना हिस्सा देना है दे दे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
मुझे भी।
बीचों बीच पड़ता है गलियारा तो बंटवारा होकर भी नहीं होगा।
तो वो तू रख ले जूली, अब इस घर में तेरा भी तो हिस्सा है। अब परिवार ही नहीं बचा तो किस चीज़ की लड़ाई। तू मेरे हिस्से का भी आधा रख ले और मेरे भी। घर जितना छोटा रहेगा उतना कम काटेगा।
ये कहकर दोनों भाई वहां से उठकर चले जाते हैं। तभी संभव का कॉल आता है। जूली उससे बात करने अपने कमरे में जाती है, पर जूली के दिमाग में तो कुछ और ही चल रहा था। खुशी के मारे वो फोन पर बात करने के बाद फोन काटना ही भूल जाती है।
अरे जूली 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 जूली, क्या दाव खिलाया तुमने, टूट गया घर, हो गए दोनों भाई अलग और मुझे मिल गया 75% प्रॉपर्टी का हिस्सा। <laughs>
ये सारी बात संभव सुन लेता है और अपने परिवार के साथ जूली के घर पहुंच जाता है।
आज आप लोगों के घर जो हो रहा है ना, वो जूली के कारण। वो लड़की अपने भाइयों की नहीं हुई तो मेरी क्या होगी? मेरा भी भाई है। कल को तुम हम दोनों के बीच में भी मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करोगी और मेरा घर भी बर्बाद कर दोगी। मैं ये रिश्ता तोड़ता हूँ।
ये कहकर संभव वहां से चला जाता है।
तू मेरा पूरा हिस्सा रख ले। रोहित भाई चल, हम फिर एक घर बनाएंगे। मम्मी पापा चलिए।
सभी जूली को उसके लालच के साथ छोड़कर जाने लगते हैं। तब जूली को एहसास होता है कि उसने पैसों के लालच में क्या कर दिया।
नहीं नहीं मम्मी पापा, भैया ये मैंने क्या कर दिया, मैं अंधी हो गई थी, मुझे माफ कर दीजिए।
जूली को अपनी गलती का एहसास हो जाता है। सब उसे माफ कर देते हैं और उनका परिवार फिर से खुशहाल हो जाता है।